रेंद्र मोडी माठ लड़त नारू लाइब अच्छुता के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो इनका लाब हमारे युवा हमारे मध्यमवर्ग गरीब दलीद पिछडे यह सभी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वक्रण पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पक्ता घर हो नल से जलाता हो उसके पास साउचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पहड़ी छेत्र है हिमालय का पूरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते हुए भी नई गोशना की गई है हिमाचल उत्राखन जमु किश्मीर नौर्थ इस्ट ऐसे छेत्रों के लिए पहली बार देश्ट में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहाड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आदुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ति गाउं है बौर्डर के गाउं है जिसका वाइबरंट होना जरूरी है जो देश की सिकुरिटी के लिए भी आवश् मां गंगा की सफाई के साथ साथ किसानों के कल्यान के लिए एक महतवपूर कदम उठाया गया है उत्तराखन उत्तरप्रदेश जारखन बिहार पस्चिमगा इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को पोच्छान दिया जाएगा इससे मां गंगा की सफाई का जो अभियान है उसमें मां गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी बजेट के प्रावधाम यह सुनिश्चित करने वाले हैं कि क्रशी लाबप्रद हो इसमें नए अवसर हो नए एग्रिकल्टर स्टार्ट अप्स को प्रोसान देने के लिए विशेश फंड हो या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज इस से किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सबाद दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं कोरोना काल में MSP यानि हमारे चोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश्टे लगातार अनेक निर्ड़े लिए थे अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्ट्री को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्मन दिर्भास्ता की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कल भारतिये जनता पार्टी ने मुझे सुबह ग्यारा बजे बजेट और आत्मंदिर भर बारत विशे पर बात करने के लिए निमंत्रित किया है कल ग्यारा बजेट मैं बजेट के इस विशे पर विस्तार से बात करूँगा आज इतना काफी है यह पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूं जिस प्राइब मौर जॉब्स की नई संभावनाओं से भरा हुआ है और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है ग्रीन जॉब्स का यह बजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्सित करता है यह पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर शेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रारदर्ण की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है